प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ए को ए kab padhte hai। देखिए, जब दो अक्षरों के बीच में ए हो, जब दो अक्षरों के बीच में ए हो तो वहाँ पर ए का उच्चारण ए की तरह होता है। एक बार फिर से, जब दो अक्षरों के बीच में ए होता है तो वहाँ पर ए का उच्चारण ए की तरह होता है, तो वहाँ पर हमें ए का उच्चारण ए करना है। जैसे यहाँ पर देखिए, पहला अक्षर एस है और दूसरा अक्षर ए है और ए एस और वी के बीच में ए है। देखिए यहाँ पर हम पहला अक्षर एस को मानते हैं और दूसरा अक्षर वी को मानते हैं और इनके बीच में ए है तो ए का उच्चारण ए की तरह होगा। ध्यान दीजिए, एस को हम सौ पढ़ते हैं और इसमें ए की मात्रा डालेंगे तो ये से हो जाएगा और वी को हम वो पढ़ेंगे। आपको पता है ई यहाँ पर साइलेंट होता है तो इसे पढ़ेंगे हम सेव। आपको यह समझ आ चुका होगा, यदि दो शब्दों के बीच में ए हो तो वहाँ पर ए का उच्चारण ए की तरह होता है। जैसे कि यहाँ पर सेव, तब हम इसे पढ़ेंगे सेव। उदाहरण के लिए देखिए, दो अक्षरों के बीच में ए हो तो ए को ए पढ़ा जाता है। देखिए, पहला अक्षर बी, दूसरा अक्षर डी, इनके बीच में ए, तो उसका उच्चारण होगा ए, तो हम इसे कहेंगे बेड, बेड। और यहाँ पर पहला अक्षर एस, दूसरा अक्षर डी, उसके बीच में है ए, तो इसका उच्चारण होगा सैड। और ये वाला आपको समझा दिया था, तो तब इसका उच्चारण होगा से। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.